पिक्चर खींच उसकी।
हो गई डिस्कशन मुकम्मल?
Last day school
sir last day क्यों? कल अभी खुद ही क्या है कल?
खुद ही को कल पता कितना।
हाँ। अच्छा चलो जी प्लीज़ हम ज़रा चेक पे बात करेंगे आज सिर्फ।
पेज नंबर बताना।
सपोज ये अज्यूम कर लेते हैं मैंने उमैर के पैसे देने हैं, ठीक है जी, बीस हजार रुपये पे उमैर रुपीस।
मैं तो है नहीं आपने उसका नाम लिख दिया।
चलो
सर मामून भी लिख दें। मामून लिख दें।
और चलो समझ लो सिर्फ जालमो। डेट क्या है? डेट लगा लेते हैं, सपोज आज की डेट डालते हैं
पाँच। पाँच।
जी। पढ़ना शुरू कर दो अब। अच्छा जी प्लीज़, बस जी बस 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 बातें ख़त्म। अब एक दो क्रॉसिंग के बारे में आज हमारा जो मेन टॉपिक है। अच्छा पहले ये बता दूं कि इस पे <coughs> इस चैप्टर में से <coughs> पेपर आता कैसे है। पेपर आने का तरीका ये है कि मैंने पिछले चैप्टर का बताया था कि आपको या तो पूछा जाएगा कि इंस्ट्रूमेंट की वैलिडिटी इंश्योर कर दो, या आपसे ये पूछा जाएगा कि जनाब अच्छा वैल क्या नाम इंस्ट्रूमेंट ड्रॉ कर दो। ये दो तरह के क्वेश्चन पिछले चैप्टर से हमें आ रहे होंगे, ठीक है। इस चैप्टर में से क्या आएगा? इस चैप्टर में से आपको ब्रीफ जो डिस्क्रिप्टिव एरिया है वो इस चैप्टर में से पूछेगा। उसका फेवरेट एरिया रहा है ये चेक की क्रॉसिंग, ठीक है, जो हम आज पढ़ेंगे, पहली बात। दूसरा, इसके बाद हम पढ़ेंगे पेइंग और कलेक्टिंग बैंकर के हवाले से, तो हमारा दूसरा एरिया उसके ऊपर रहेगा। तो यहाँ से होता क्या है कि फॉर एग्जांपल मैं अगर ये कहता हूँ कि फॉर एग्जांपल उसने आपसे 12 मार्क्स पूछने हैं या 12 टू 15 मार्क्स पूछने हैं उस इस चैप्टर में से, तो वो पिछले चैप्टर में से कोई फोर मार्क्स जो है आपसे वो पिछले चैप्टर में से पूछ रहा होगा, ठीक है। थ्री मार्क्स मैं कह लेता हूँ से अज्यूम करें, या वो तकरीबन फोर फोर मार्क्स के दो क्वेश्चन आपसे केस स्टडी पूछेगा पिछले चैप्टर में से, केस स्टडीज़, ठीक है। और इस चैप्टर में से वो थ्री टू फोर मार्क्स का क्वेश्चन रखेगा जो कि वो डिस्क्रिप्टिव पूछेगा आपसे, और डिस्क्रिप्टिव में जो मैं आज हम टॉपिक पढ़ रहे हैं वो इस पे ज़्यादा सवाल करता है। Is that clear? अच्छा जी, क्रॉसिंग के ऊपर मैंने कल एक छोटी सी बात बताई थी जिसमें मैंने कहा था ओटीसी पेमेंट वर्ड यूज़ किया था, ओवर the counter payment. तो मैंने कहा था या तो चेक की ओवर the counter payment हो जाएगी या चेक की ओवर the counter payment नहीं होगी। ओवर the counter का मतलब आप काउंटर पे जाओगे वो आपको आपके हाथ में कैश दे देंगे या फिर आपके अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र कर देंगे। अगर तो आपने ये दो ट्रांसवर्स लाइंस लगाई हुई हैं, पैरेलल लाइंस, क्रॉसिंग का मतलब ये क्रॉसिंग है, दूसरे वाली क्रॉसिंग नहीं है। सो अगर ये दो ट्रांसवर्स लाइंस का इस्तेमाल किया इंस्ट्रूमेंट के ऊपर, अभी हम और कुछ बात नहीं कर रहे, हम किसी चीज़ के बारे में बात नहीं कर रहे, अगर इस इंस्ट्रूमेंट के ऊपर आपने इस तरह ट्रांसवर्स लाइंस इम्पोज कर दी हैं तो इसका मतलब ये हुआ कि आपका इंस्ट्रूमेंट अब उसकी पेमेंट जो है वो काउंटर पे पेमेंट नहीं होगी। क्या होगा, एक पर्सन के अकाउंट से दूसरे पर्सन के अकाउंट में पैसे डिपॉजिट हो जाएंगे, डायरेक्ट ट्रांसफर हो जाएंगे। अज्यूम करते हैं मेरा अकाउंट जो है वो स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक में है और उमैर का अकाउंट जो है अज्यूम कर लें कि वो मिज़ान बैंक में है। उमैर ये चेक मुझसे लेगा और लेके चला जाएगा अपने बैंक के पास, मिज़ान के पास, वहाँ पे एक डिपॉजिट स्लिप फिल करेगा, वो जो उन्होंने स्लिप्स रखी होती हैं, ऐसा ही है, देखिए कभी स्लिप्स। सो वो स्लिप्स फिल करेगा और मिज़ान बैंक के अंदर ये चेक डिपॉजिट करा देगा। से मैं ये कहता हूँ डिपॉजिट स्लिप है, वो इस डिपॉजिट स्लिप के साथ ये चेक को अटैच करेगा और बैंक में जमा करवा देगा। मिज़ान बैंक अपने क्लाइंट के बिहाफ पे काम कर रहा है, उमैर के बिहाफ पे, और स्टैंडर्ड चेक, स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक अपने क्लाइंट के बिहाफ पे काम करेगा। स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक इस चेक, इस इंस्ट्रूमेंट के अंदर पेमेंट करेगा कितने की, बीस हज़ार की, और मिज़ान बैंक रिसीव करेगा बीस हज़ार अपने क्लाइंट के बिहाफ पे। बात समझ आ रही है? तो मैंने कल एक टर्म्स यूज़ की थी कि ये स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक इस केस में क्या कहलाएगा, खुदा के बंदो, पेइंग बैंकर। और जो बैंक अमाउंट रिसीव कर रहा है, कलेक्ट कर रहा है, वो collecting banker. So in fact इस एक इंस्ट्रूमेंट के अंदर जो सलमान ने ड्रॉ किया, उसने अपने पेइंग बैंकर को इंस्ट्रक्शन दी है कि बीस हजार रुपया उमैर के अकाउंट में ट्रांसफर कर दो। मैंने देखो दोबारा बोल रहा हूँ, हमें इस इंस्ट्रूमेंट के अंदर सलमान ने अपने ड्रॉई बैंकर को इंस्ट्रक्शन दी है, अपने पेइंग बैंकर को इंस्ट्रक्शन दी है कि उमैर को बीस हज़ार रुपया पे कर दे, लेकिन ओवर the counter पे नहीं करना, बल्कि उसके अकाउंट में अमाउंट ट्रांसफ़र करनी है। बात समझ आई? और यहाँ पे जब ये डिपॉजिट स्लिप सबमिट होगी तो कलेक्टिंग बैंकर उस इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करता हुआ उमैर के अकाउंट में ये ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ ऐड कर देगा। ऐसा ही है। स्टैंडर्ड चार्टर्ड मेरे अकाउंट से लेस कर देगा या डेबिट कर देगा और कलेक्टिंग बैंकर अपने कस्टमर के अकाउंट में क्रेडिट कर देगा। क्लियर? ये बात समझ आ रही है? अच्छा, इसका मतलब इस दो लाइंस का ये फायदा है, ट्रांसवर्स लाइंस का, कि इसकी पेमेंट अब ओवर the counter नहीं होगी। अच्छा, क्रॉसिंग के अंदर पहली क्रॉसिंग, अगर आप सिर्फ अभी हेडिंग बता रहा हूं, जर्नल क्रॉसिंग नजर आ रही होगी आपको। पहली हेडिंग देखो जरा, जर्नल क्रॉसिंग। अगर अभी, अभी सिर्फ मैं समझा रहा हूं, अभी पढ़ना नहीं है। अभी जर्नल क्रॉसिंग का मतलब यही है बेटे, इसी को जर्नल क्रॉसिंग कहते हो। इसके अंदर अच्छा वो डिफरेंट स्पेसिमेन बने होंगे, इसके अंदर लिखा भी जा सकता है एंड कंपनी लिखा हुआ है या एंड कंपनी पूरा लिखा हुआ है। ये तीन स्पेसिमेन हो सकते हैं। मैंने पहली क्रॉसिंग पढ़ा रहा हूँ, यहाँ पे लिख देता हूँ जी पहली क्रॉसिंग। मैंने कहा जर्नल क्रॉसिंग यही है, कोई स्पेसिफिक बात नहीं है, इसी को जर्नल क्रॉसिंग कहते हैं जो आपने की है अभी वहां पे, ठीक है। इससे होगा क्या, ओवर द काउंटर पेमेंट नहीं होगी। और इसके स्पेसिमन कितने हैं? तीन स्पेसिमन आपको नजर आ रहे होंगे सिर्फ। अभी सिर्फ स्पेसिमन देख लो, खाली दो ट्रांसवर्स लाइंस हैं, खाली हैं, ब्लैंक हैं, या अंदर क्या लिखा हुआ है, एंड कंपनी और एंड कंपनी कंप्लीट या एक शॉर्ट फॉर्म लिखी हुई है। तो जो मर्जी स्पेसिमन यूज करो, आमतौर पर प्रैक्टिकल लाइफ में सिर्फ दो लाइंस लगा दी जाती हैं और यही ये जर्नल क्रॉसिंग कर दी जाती है। डन। अच्छा जी जी बेटे, अच्छा अब नेक्स्ट है जी स्पेशल क्रॉसिंग। इसी जर्नल को अगर स्पेशल करना हो तो कैसे करेंगे? स्पेशल क्रॉसिंग, मैंने कहा स्पेसिमन ये है या एंड कंपनी है, ठीक है जी। स्पेशल क्रॉसिंग करनी हो तो क्या करें? स्पेशल क्रॉसिंग का मतलब ये है कि अब देखो यहां पे पेइंग बैंकर कौन है? Standard Chartered Bank. Collecting banker Meezan Bank. Salman Umair से पूछ लेगा कि जनाब आपका बैंक कौन सा है? उमैर कहेगा मीज़ान बैंक। ओके ठीक है, आप इसी बैंक में डिपॉजिट करवाना चाहेंगे चेक? ओके बिल्कुल यही बैंक है और तो कोई बैंक नहीं है। ओके फेयर इनफ, मैं इस लाइन के अंदर मीज़ान बैंक लिख दूंगा। जी जी
सर पेइंग पेइंग बैंक और कलेक्टिंग बैंक सेम भी तो हो सकते हैं।
हो सकते हैं, बिल्कुल हो सकते हैं, क्यों नहीं हो सकते?
सर उस केस में भी तो
क्या जाएगा तो पैसे ट्रांसफर ही होंगे, अकाउंट में ही जाएंगे, कैश नहीं मिलेगा। जर्नल क्रॉसिंग का मतलब ये थोड़ी है कि पेइंग और कलेक्टिंग बैंकर डिफरेंट होने चाहिए, मैंने ऐसी कोई बात नहीं की, सेम भी हो सकते हैं, लेकिन तब भी क्या होगा, जाएंगे अकाउंट में ही। हम तो ये बात कर रहे हैं। और एक और बात जी बेटी,
सर अगर सेम हो तो फिर लिखना लाजमी बैंक दोनों।
क्या चीज नहीं, अच्छा ये फिर स्पेशल क्रॉसिंग फिर जरूरत नहीं रहेगी, जरूरत नहीं, लेकिन अगर आप लिखोगे तो फिर यस लिखना लाजमी है। जर्नल क्रॉसिंग या सॉरी स्पेशल क्रॉसिंग में लिखना लाजमी हो जाएगा बेशक, क्योंकि हो सकता है उस बंदे का ब्रांच जो है स्टैंडर्ड भी हो। सपोज एक बंदे के पास तीन अकाउंट हो सकते हैं। सपोज अगर मैं अपनी बात करूं, मेरे पास स्टैंडर्ड का अकाउंट भी है, मेरे पास मिज़ान का अकाउंट भी है, मेरे पास सिल्क का अकाउंट भी है। हाँ पैसे हो ना हो, अकाउंट तीनों है, अज्यूम कह रहा हूँ। सो तीन अकाउंट्स हैं मेरे पास भी। सो यस आप रिस्ट्रिक्ट कर सकते हो। इसका मकसद क्या है? सिर्फ हम ये चाहते हैं ये चेक किस बैंक में प्रेजेंट हो, यानी ये डिपॉजिट स्लिप कहाँ जमा हो। हो सकता है उमैर के पास मिज़ान बैंक भी हो, स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक भी हो, लेकिन वो चाहता है कि पैसे मिज़ान बैंक में जमा करवाने हैं, तो मैं क्या कर दूंगा फिर, मैं मिज़ान बैंक लिख दूंगा। अब ये मिज़ान बैंक लिख के मैंने उमैर को हैंड ओवर कर दिया चेक। उमैर इस चेक को क्या स्टैंडर्ड चार्टर्ड में डिपॉजिट करवा सकता है? नो, रिस्ट्रिक्ट कर दिया मैंने उसको। मैंने किस क्या चीज रिस्ट्रिक्ट की है फिर, इसका मतलब है मैंने कलेक्टिंग बैंकर रिस्ट्रिक्ट कर दिया, मैंने कलेक्टिंग बैंकर का नाम लिख दिया। अब ये पार्टी उमैर इसके अलावा ये चेक कहीं जमा नहीं करा सकती।
बात समझ आई सबको? चलो, सो ये है स्पेशल क्रॉसिंग। स्पेशल क्रॉसिंग का मतलब क्या हुआ कि हम अपने कलेक्टिंग बैंकर का नाम स्पेसिफाई कर देते हैं, कलेक्टिंग बैंकर नेम स्पेसिफाइड। इसका मतलब है अब ये पर्सन उमैर जो कलेक्टिंग कर रहा है, जो अमाउंट रिसीव करने जा रहा है, ये अपने सिर्फ मिज़ान बैंक में ये चेक डिपॉजिट करा सकता है और कहीं डिपॉजिट नहीं करवा सकता। अगर ये करवाने जाएगा वो बैंक इसे एंटरटेन नहीं करेंगे, रिफ्यूज कर देंगे इसको। Got my point?
sir Cross check के साथ डिपॉजिट स्लिप लाजमी जमा करनी है?
लगती है, उसके बगैर कैसे पता लगेगा? डिपॉ-, देखो ना, चेक के ऊपर <clears throat> मेरा अकाउंट नंबर है, मेरा बैंक का चेक है, आपके तो कोई इन्फॉर्मेशन ही नहीं है, तो आप अपनी इन्फॉर्मेशन सारी कहाँ दोगे? डिपॉजिट स्लिप के ऊपर। आप वहाँ पे मेंशन करते हो नेम, मेरा bank account number, cheque number, amount और ये नीचे सिग्नेचर।
ये इंडोर्स हो सकता है?
जी बिल्कुल हो सकता है, अभी उस पर पढ़ेंगे बात, don't worry. Endorse cross check भी एंडोर्स हो सकता है, क्यों नहीं एंडोर्स हो सकता जी? होल्डर जो है वो एंडोर्स कर दे उसको, एंडोर्स हो सकता है, नो इशू एट ऑल। इस ट्रांसफर्स लाइन से एंडोर्समेंट के ऊपर कोई बार नहीं आई, सिर्फ फर्क ये है कि जिसको एंडोर्स करोगे यानी एंडोर्सी के अकाउंट में पैसे जाएँगे, उसको ओवर the counter payment नहीं होगी।
सर सर अगर स्पेशल मतलब अ, जो रिसीव कर रहे हैं चेक उसके उसके डिफरेंट अकाउंट है बैंक अकाउंट yes और तब स्पेशल क्रॉसिंग लाजमी है?
जी बेटी। हम्म, उमैर, ठीक है, ठीक है, लाइक this, ठीक है। डिपेंड करता है आप रिस्ट्रिक्ट करना चाहते हो कि नहीं। आज प्रैक्टिकल लाइफ के अंदर कोई ये हरकत नहीं करता। आज कभी ये, अगर आप कोई भी चेक इशू होता है किसी इंडस्ट्री के अंदर, स्पेशल क्रॉसिंग कभी नहीं की जाती। क्यों किया नहीं करे स्पेशल क्रॉसिंग? हो सकता है वो बंदा अपने स्टैंडर्ड चार्टर में अपनी अवेलेबिलिटी पे है ना उसका, कि वो किस अकाउंट में जमा करे, तुम उसे रिस्ट्रिक्ट कर दोगे, हो सकता है उस रिस्ट्रिक्शन में प्रॉब्लम हो जाए उसे। मिज़ान बैंक उसके घर से बहुत दूर पड़ता हो, स्टैंडर्ड चार्टर करीब पड़ता हो उसे। मेरी बात समझ पा रहे हो क्या समझा? तो ये आज के ज़माने में नहीं होती, सिर्फ पढ़ने की हद तक स्पेशल क्रॉसिंग कोई चीज़ है, ठीक है। ये वो उधर रख दे बेटे, उधर रख दे। मेरी बात समझ आई है बेटी? आपको क्वेश्चन क्लियर हुआ? तो आज के ज़माने में कोई नहीं करता कि मिज़ान मैं इसे रिस्ट्रिक्ट कर दूं। क्यों रिस्ट्रिक्ट करूं भाई, जहाँ मर्जी जमा करा दे, मुझे क्या लगे। लेकिन पढ़ने के लिए एक चीज़ ज़रूर है, स्पेशल क्रॉसिंग। लीजिए, स्पेशल क्रॉसिंग समझ आई? अच्छा, इस बेटे का क्वेश्चन था एंडोर्समेंट पे की ज़ात पे कोई फ़र्क पड़ेगा? बिल्कुल नहीं पड़ेगा बेटे। मैं फॉर एग्जांपल ये उमर को दिया, उमैर को, उमैर इसे एंडोर्स कर दे सपोज उमर को, या उमर एंडोर्स कर दे अब्दुल रहमान को एंडोर्स कर दे। बस फ़र्क ये पड़ेगा कि अगर ये जर्नल क्रॉसिंग है तो अब्दुल रहमान के पास अगर अब ये चेक है, सपोज अब्दुल रहमान के पास है, हाँ जी बिल्कुल सही है, अब्दुल रहमान के पास अगर चेक है तो ये अब्दुल रहमान के अकाउंट में ट्रांसफ़र होगा, बस इतना फ़र्क है क्रॉसिंग का।
ई आर के लिखना सर।
इससे इंस्ट्रूमेंट की एंडोर्सेबिलिटी या ट्रांसफरेबिलिटी के ऊपर कोई ज़ात पे फर्क नहीं पड़ा।
गॉट माय पॉइंट? चलो और कोई क्वेश्चन? चलूं आगे? सो <clears throat> जनरल क्रॉसिंग सिर्फ ये है कि ओटीसी की पेमेंट नहीं होगी। स्पेशल क्रॉसिंग क्या है, हम उस कलेक्टिंग बैंकर का नाम लिख देंगे, रिस्ट्रिक्ट कर देंगे कि भाई अब आप उमैर साहब सिर्फ अपने मिज़ान बैंक के पास जाके ये चेक जमा कराइएगा, अदरवाइज कोई और बैंक इसे एंटरटेन नहीं करेगा, ना कलेक्टिंग ना पेइंग। मेरी बात समझ आ रही है? <clears throat> अच्छा एक क्लियरिंग, अच्छा चले क्लियरिंग प्रोसेस बाद में कर लेंगे। तीसरी क्रॉसिंग है जी रिस्ट्रिक्टिव क्रॉसिंग, यही नाम है जी।
यस सर।
अच्छा स्पेशल क्रॉसिंग के भी स्पेसिमन देख लो एक दफा प्लीज, स्पेशल क्रॉसिंग के स्पेसिमन देखो।
सर उसके अंदर एक के अंदर उसने लाइंस भी नहीं लगाए।
सॉरी हाँ जरूरत नहीं है, जरूरत नहीं है, दोनों स्पेसिमन अलाउड हैं। आपने बैंक का खाली नाम लिख दिया, ट्रांसफर लाइंस नहीं भी इस्तेमाल की तो it will be considered as special crossing, like this, like this. नहीं होती बेटे, नहीं होती, यकीन करो नहीं होता।
टेढ़ा लिखना जरूरी भी है सर?
और चेक सीधा लिख दिया तू, ट्रांसवर्स लिखा जाता है वैसे, ट्रांसवर्स लिखा जाता है जी। स्पेसिमन देख लिए, अभी मैं पढ़ा कुछ नहीं रहा, अभी मैं सिर्फ साथ साथ स्पेसिमन दिखा रहा हूँ। ले जी, थर्ड क्रॉसिंग है रिस्ट्रिक्टिव क्रॉसिंग। रिस्ट्रिक्टिव क्रॉसिंग आज की तारीख में पेरोल का चेक आपको इस तरीके से मिलता है। पेरोल का चेक जो है आपको यूजुअली अकाउंट पे की स्टैंप लगी होती है उसके ऊपर, वो ये भी नहीं करते, ये लाइंस नहीं लगाई जाती, फिर खाली बस लिख दिया जाता है, एक स्टैंप होती है अकाउंट पे की, वो लगा दी जाती है यहाँ पे। डबल लाइन लगाना चाहो तो लगा लो, नहीं लगाना चाहो तो ना लगाओ। यूजुअली स्टैंप लगा दी जाती है तो लाइनिंग का इस्तेमाल नहीं किया जाता, क्रॉसिंग नहीं की जाती, क्योंकि उसका मतलब ही क्रॉसिंग समझा जाता है। जी उसने यहाँ पे आपको स्पेसिमन में नहीं दिया मेरे ख्याल है क्रॉसिंग, और लाइनिंग नहीं गायब की उसने, है ना, लाइनिंग लगाई हुई है, ना भी लगाओ तो कोई फर्क नहीं पड़ता। लें जी चलो मैं लगा देता हूँ फॉर द टाइम आपके लिए। अकाउंट पे का मतलब क्या है? मैंने कहा आज के ज़माने में सैलरी देने के लिए जब चेक इशू किया जाता है तो वो अकाउंट पे का चेक इशू किया जाता है। उसकी एक रीज़न है, हम चाहते हैं <clears throat> कि हमारे ट्रैक रिकॉर्ड में रहे कि हमने इस एम्प्लॉय की सैलरी पे कर दी है, और अगर इसके बैंक में नज़र ही ना आई, इसने आगे एंडोर्स कर दी, सपोज उमैर को मैंने चेक इशू किया उसकी सैलरी का, ये उसकी सैलरी है, उमैर ने आगे एंडोर्स कर दी अब्दुल रहमान को, अब पैसे किसके अकाउंट में जमा होंगे? अब्दुल रहमान के बैंक में नजर आएँगे। बैंक स्टेटमेंट मंगवाई जाएगी तो अब्दुल रहमान के बैंक में नजर आएँगे, और निकलेंगे किसके बैंक अकाउंट से? कंपनी के बैंक अकाउंट से। ठीक है, इसका मतलब है बीच में ये एम्प्लॉय कहाँ गया? उमैर, सॉरी उमैर, आज के लिए तो उमैर समझना, उमर है वैसे, उम-, ये एम्प्लॉय कहाँ गया जिसकी सैलरी दी? वो क्लेम कर सकता है बाद में आके, जनाब मुझे तो पैसे मिले ही नहीं, मेरी सैलरी ट्रांसफर नहीं। I know, पकड़ने के बहुत से तरीके हैं, मैं बता रहा हूँ ऐसे ही। एक क्लेम आ जाता है ना, एक डाउटफुल क्लेम हो जाता है कि यार भाई ये पर्सन कह रहा है कि मेरी सैलरी नहीं मिली, हालाँकि हमने तो उसको चेक दिया है, इसने एंडोर्स कर दिया चेक। मेरी बात समझ आ रही है? अज्यूम करें ना मैंने चेक देते हुए उससे कोई रिसीविंग नहीं ली, तो अब उसके पास चेक उसके पास था, उसने आगे एंडोर्स कर दिया, उसके मुताबिक तो उसको पैसे मिले ही नहीं, उसका बैंक अकाउंट में पैसे हैं ही नहीं, लेकिन अब्दुल रहमान के अकाउंट में चले गए हैं पैसे।
सो, इस चीज़ को इंश्योर करने के लिए कि एम्प्लॉयर के अकाउंट में डिडक्शन नज़र आए और एम्प्लॉय के अकाउंट में एडिशन नज़र आए, इस चीज़ को इंश्योर करने के लिए वो रिस्ट्रिक्टिव क्रॉसिंग कर देते हैं। रिस्ट्रिक्टिव क्रॉसिंग का फ़ायदा क्या होता है? हमने इसके निगोशिएबिलिटी फीचर को ख़त्म कर देते हैं। अब ये इंडोर्स नहीं हो सकता। अब अगर मैंने उमैर को सैलरी का चेक दिया है तो ये सिर्फ उमैर के अकाउंट में जाएगा, उमैर इसको आगे इंडोर्स ही नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि मैंने उसकी एंडोर्समेंट के ऊपर रिस्ट्रिक्शन लगा दिया, एंडोर्समेंट डिसअलाउड।
सर ये ऑर्डर चेक होगा।
सॉरी, सम सॉर्ट ऑफ यस।
ये ऑर्डर चेक होगा। अगर बेरर होगा तो फिर तो जिसके हाथ में होगा वो जाके करा सकता है ना।
हाँ वो तो करवा सकता है, ये ऑर्डर होगा।
ऑर्डर।
अच्छा, हम एक और, एक और काम करते हैं। अगर आपने देखा हो चेक के आगे एक लिखा होता है और बेयरर, आपने अगर इसका बेयरर का फीचर खत्म करना होता है तो अब यूजुअली इसके ऊपर एक लाइन लगा देते हैं, बेयरर का फीचर खत्म कर देते हैं आप इसमें से। अकाउंट पे ही की स्टैंप लगी हो तो फिर प्रॉब्लम कोई नहीं है, क्योंकि उमैर के अलावा ये किसी के अकाउंट में नहीं जाए। हाँ उमैर अगर दो हों, सपोज दो उमैर हों, जैसे सलमान, उमैर भी तो दो हो सकते हैं, नहीं हो सकते क्या? हो सकते हैं। नहीं नहीं, चेक पे कौन सा सी एन आई सी लिखा होता है यार, कुछ भी नहीं लिखा होता। वहां पे आके एक प्रॉब्लम क्रिएट होती है। What if के इस उमैर से गुम जाए और सपोज एक और उमैर है, ये बेटा भी उमैर है, उमैर को मिल जाए। अब इसको पता है ये क्रॉस चेक है, अकाउंट पे ही क्या है, ये सिर्फ अकाउंट में जाना है, तो क्या करेगा ये, ये डिपॉजिट स्लिप बढ़ेगा, उमैर का नाम लिखेगा अपना, नीचे अपना सी एन आई सी डालेगा, अपना अकाउंट नंबर डालेगा और ये पैसे इसके अकाउंट में चले जाएंगे। ऐसा होगा? होगा बिल्कुल यार। मैंने कहा इस चेक पे उमैर का सिवाय नाम के और क्या है, कुछ भी नहीं, ना अकाउंट नंबर ना कोई चीज, ऐसा है कुछ?
लेकिन उमैर का नाम तो पूरा होगा।
<clears throat> Umair का नाम पूरा लिखा हुआ है, उसका भी पूरा नाम उमैर है।
उमैर के आगे भी कुछ होगा।
नहीं तो दो उमैर खान, उमैर खान दो नहीं हो सकते क्या? खानों ने एक ही उमैर पैदा किया हुआ है।
बहुत ही रेयर केस आप
नहीं नहीं, मैं एक, मैं कुछ एक चीज समझाने लगा हूँ एक्चुअली कि दो नाम एक जैसे हो सकते हैं इस वर्ल्ड के अंदर यार, क्यों नहीं हो सकते?
तो फिर तो वो एंडोर्स करवा के दोबारा पेमेंट ले सकता है इसमें।
अब मैं यही बताने लगा हूं कि इस केस में हम आगे जाके पढ़ेंगे एक पेमेंट इन ड्यू कोर्स, हम बल्कि पीछे भी पढ़ के आ चुके हैं पेमेंट इन ड्यू कोर्स। तो इस केस में देखा जाएगा कि क्या बैंकर ने, प्लीज इस केस में देखा जाएगा क्या बैंकर की तरफ से कोई नेग्लिजेंस तो नहीं है, वो केस हम अभी पढ़ेंगे, अभी पढ़ेंगे, अभी सिर्फ ये समझ लो। सपोज कैसे, सपोज इसने उमैर लिखा, इसने डिपॉजिट स्लिप जमा करवा दी, चेक मेरे पास आया, लाइक मैं बैंकर हूं, मैं क्या वेरीफाई कर सकता हूं मैक्सिमम? मेरे, ये मेरा अकाउंट होल्डर है, ये भी, ये फेक उमैर है लेकिन ये मेरा अकाउंट होल्डर है, मैं इसका अकाउंट चेक कर लूंगा, इसकी डिपॉजिट स्लिप चेक कर लूंगा, डिपॉजिट स्लिप पे सिग्नेचर चेक कर लूंगा, अकाउंट नंबर वेरीफाई कर लूंगा, देख लूंगा चेक कहीं से ब्रेक तो नहीं है, देख लूंगा चेक के ऊपर डेट ठीक है, अमाउंट ठीक है, यही चीज़ें चेक कर सकता हूँ ना, ओवर राइटिंग तो नहीं है। इसके अलावा क्या चेक करूँ?
क्या ये जो पे होगा, ये जो ड्रॉर होगा, ये मेरा अकाउंट होल्डर होगा? जो एम्प्लॉयर है, जो इंडस्ट्री का बॉस है, वो मेरा अकाउंट होल्डर है? नहीं, मैं उसको तो नहीं वेरीफाई कर सकता। मैं ये भी नहीं वेरीफाई कर सकता कि क्या ये कंपनी का एम्प्लॉय भी है कि नहीं है। ऐसे करने बैठ जाऊँ तो फिर सारे दिन एक ही चेक क्लियर होगा। सो मैं बस ये अपेरेंट टेन्योर के मुताबिक अपनी नेग्लिजेंस नहीं होगी, मैं ड्यू केयर इस्तेमाल करूँगा और मैं वो पैसे इसके अकाउंट में जमा करा दूँगा। तो क्या मैं कोई गलती की बीइंग अ बैंकर? नहीं, मेरी गलती नहीं है, मैं इनोसेंट हूँ, मैं मासूम हूँ, ठीक है, मेरी कोई लायबिलिटी नहीं है, ठीक है, और मैं असल उमैर को लायबल नहीं हूँ। मेरी तरफ से ये डेट डिस्चार्ज हो गया, मैंने इसको पे कर दिया, ये भाग गया, ठीक है, ख़त्म। अब एम्प्लॉयर जाने और वो उमैर जाने। बात समझ आई है मेरी? So payment in due course का कॉन्सेप्ट यहाँ पे भी अप्लाई होगा। क्लियर? आगे आगे चलते हैं, अभी रुक जाते हैं। सो, इस अकाउंट पे ही ने एंडोर्समेंट के फीचर को ख़त्म कर दिया। रीज़न क्या है मैंने बता दी कि रीज़न ये है, हम चाहते हैं कि एडिशन और डिलीशन दोनों नज़र आ जाएं, इंश्योर हो जाएं। तो ये थी रिस्ट्रिक्टिव क्रॉसिंग। ये बात समझ आई जी? अच्छा, इसके बाद एक और स्टैंप है छोटी सी और। कई दफ़ा हम लोग <clears throat> रिस्ट्रिक्टिव क्रॉसिंग नहीं करते, लें जी, हम ऊपर एक रेड कलर की एक स्टैंप रखी होती है, नॉट निगोशिएबल, अगर ये लगा देते हैं स्टैंप, तो इस स्टैंप का क्या मतलब है? हम उसके ट्रांसफरेबिलिटी के फीचर को ख़त्म करना चाहते हैं। लॉ की नज़र में नॉट निगोशिएबल की जब आप स्टैंप लगा देते हैं, इसका मतलब ये होता है कि आपने, अच्छा ये ट्रांसफरेबल है, लॉ इसको यूं समझाता है कि ये ट्रांसफरेबल है लेकिन अगले बंदे के पास टाइटल, गुड टाइटल ट्रांसफ़र नहीं होगा। यानी फॉर एग्जांपल, मैं थोड़ा समझाना चाह रहा हूँ इसको। सपोज ये चेक इसी तरह सलमान ने उमैर को दिया, उमैर के हाथ में ये चेक आ गया, उमैर इसको एंडोर्स करना चाहे अब्दुल रहमान को तो कर सकता है, लेकिन लॉ ये समझाएगा, इसको इस तरीके से समझाएगा नॉट निगोशिएबल को, कि उमैर के पास डिफेक्टिव टाइटल है। डिफेक्टिव टाइटल अबाउट what? कि उमैर के पास ये राइट मौजूद नहीं है कि वो इसको निगोशिएट कर सके। सो इसका मतलब है निगोशिएट करने जाएगा तो गुड टाइटल के साथ नहीं जाएगा, डिफेक्टिव टाइटल है। तो अगर उमैर का डिफेक्टिव टाइटल है और ये इंस्ट्रूमेंट आगे ए आर को दे दिया तो फिर इसका टाइटल क्या हुआ? डिफेक्टिव। बात वही है कि निगोशिएट नहीं होगा, लेकिन समझाने का तरीका डिफरेंट है। ये बात वही है जो अकाउंट पे ही में पड़ी। अकाउंट पे ही का क्या पढ़ा कि वो रिस्ट्रिक्टिव इंडोर्स नहीं कर सकते, इसमें भी इंडोर्स नहीं कर सकते, लेकिन लॉ समझा रहा है कि अगर तुमने कर दी इंडोर्समेंट तो वो एक गलत इंडोर्समेंट होगी, क्योंकि उसमें टाइटल क्या होगा?
यस सर, वो आगे इंडोर्स नहीं
डिफेक्टिव। क्लियर? ये बात समझ आई? चलो बस अब फिर पढ़ते हैं।
सर जब कर ही नहीं सकता करेगा कैसे?
नहीं कर सकते, लेकिन वो एम बस उसने समझाने के लिए जरा एक स्टेप आगे चला गया कि भाई कर दोगे तो नुकसान है, ये बता रहा है।
वैसे अकाउंट पे ही और बेयर का मतलब एक ही बेयर का मतलब एक
अकाउंट पे ही और बेरर का नहीं बेटी, account payee is something different. Bearer का तो मतलब है whoever owns it, whoever holds it is the owner of that person. Bearer instrument का तो मतलब ये है। फॉर, फॉर एग्जांपल अगर मैं क्रॉसिंग नहीं करता, प्लीज एक मिनट, अगर मैं क्रॉसिंग नहीं करता तो इटसेल्फ सामने चेक के ऊपर लिखा होता है बेरर। बेरर का मतलब है कि जिसके हाथ में भी ये चेक होगा वही उसका हकदार है, वही उसका राइटफुल ऑनर है, ठीक है। इसलिए तो हम कहते हैं जब कैश का चेक बनता है या फॉर एग्जाम्पल सलमान के नाम का चेक बनता है लेकिन ऊपर क्रॉसिंग नहीं है तो वो चेक कौन सा होता है? बेरर इंस्ट्रूमेंट होता है। सलमान आगे किसी और को दे दे तो वो अपने अकाउंट में जमा करवा सकता है। बात समझ आई? सो बेरर का कॉन्सेप्ट तो बेरर, आप बेरर जब काटते हो तो इसका मतलब आप उसे ऑर्डर इंस्ट्रूमेंट बनाते हो कि अगली इंडोर्समेंट होगी तो विद सिग्नेचर होगी, वरना बेरर ना काटो तो आप बस ट्रांसफर कर दो। कैश का चेक क्या है? सपोज मुझे मेरे किसी वेंडर से कैश का चेक मिला टेन थाउजेंड, मैंने अब्दुल रहमान के टेन थाउजेंड देने थे, मैं वही चेक लाके अब्दुल रहमान को दे दूंगा कि यार आप जाके कैश ले आओ।
मतलब बेयर निगोशिएबल है।
बेरर निगोशिएबल है, बिल्कुल इंस्ट्रूमेंट दोनों ही निगोशिएबल हैं, आइदर बेरर और ऑर्डर। हमने तो ये पहले चैप्टर में इससे पहले पढ़ा ही है, दोनों इंस्ट्रूमेंट निगोशिएबल हैं। आपने पहली क्लासेस नहीं ली ना इसलिए ये सारे अब देख रहे हैं क्या सवाल हो रहे हैं। <laughs> तो इंस्ट्रूमेंट दोनों ही, बेरर इंस्ट्रूमेंट हो या ऑर्डर इंस्ट्रूमेंट हो, निगोशिएबल होता है, ट्रांसफरेबल होता है, ठीक है। सो अभी तक हमने, मैं रिकॉल करवा रहा हूं, जनरल क्रॉसिंग मतलब सिंपल बस ओटीसी की पेमेंट नहीं होगी, काउंटर पे पेमेंट नहीं होगी। नंबर टू स्पेशल क्रॉसिंग मतलब कि उस कलेक्टिंग बैंकर का नाम मेंशन होगा, उसी बैंक में पैसे डिपॉजिट हो सकते हैं। तीसरी क्रॉसिंग रिस्ट्रिक्टिव क्रॉसिंग, जेहन में रखना एचआर पेरोल, कि आज के ज़माने में पेरोल देने के लिए ये क्रॉसिंग की जाती है ताकि जो एडिशन और डिलीशन नज़र आए दोनों अकाउंट्स में, ठीक है। इसका मकसद क्या है कि ये निगोशिएबल नहीं है, ये फर्दर एंडोर्स नहीं हो सकता, जिस बंदे के नाम का बना है उसी के अकाउंट में जमा होगा। नंबर फोर कौन से पढ़ी जी? Not negotiable. हमने कहा ये भी नहीं हो सकता, लेकिन समझाने का तरीका डिफरेंट कर लिया कि इस केस में क्या होगा, समझा ये रहा है ये निगोशिएट हो सकता है, ये ट्रांसफर हो जाएगा, लेकिन जो ट्रांसफ़र कर रहा है उसके पास गुड टाइटल नहीं है और जिसको ट्रांसफ़र हो रहा है उसके पास भी गुड टाइटल ट्रांसफ़र नहीं हो रहा। मतलब दोनों के टाइटल्स क्या हैं? डिफेक्टिव, ट्रांसफरर के भी और ट्रांसफरी के भी। क्लियर हुई बात?
Yes sir.
जी सर।
चलो अब पढ़ते हैं जरा इसको प्लीज।
मैं बोलूँ सर, सर मैं
जी जी पढ़ें पढ़ें।
Check is said to be crossed when यार पढ़ने दो यार।
Please please
Purpose of crossing. A check is said to be crossed when it bears across its face two parallel transverse lines which are usually drawn on the left hand top corner of the check.
जी, इसलिए मैं वो लेफ्ट साइड पे टॉप कॉर्नर के ऊपर ट्रांसवर्स लाइंस लगा रहा था क्योंकि मुझे लॉ ने बाउंड किया कि ये लाइंस ऐसे लगनी चाहिए। जी।
It is an instance of an alteration which is authorized by the Act.
अच्छा देखो चेक पे किसी किस्म की ऑल्ट्रेशन की इजाज़त नहीं है, ऐसा है ना। फॉर एग्जांपल मैं ओवर राइटिंग भी करूँ ना तो अक्सर बैंकर कहते हैं कि जाओ जाके दोबारा साइन करा के लेके आओ, ऐसा ही है ना। तो ये एक वाहिद ऑल्ट्रेशन है, ये ट्रांसवर्स लाइंस लगाना ये वाहिद ऑल्ट्रेशन है जो कि इजाज़त है लॉ के अंदर। बात समझ आई है ये? चलो आगे।
A crossing is a direction to the paying banker not to pay across the counter.
तो ये एक डायरेक्शन होती है पेइंग बैंकर को, जिसने पेमेंट करनी होती है कि खबरदार काउंटर पे पेमेंट नहीं करेंगे बल्कि अकाउंट में ट्रांसफर करेंगे। बात समझ आई जी? बेटा पेज नंबर मिला है आप लोगों को? Okay ji please.
Type General crossing.
Type of crossing,
A check is said to be crossed generally where it bears across its face an addition of the words and company or any abbreviation of it between two parallel transverse lines or of two parallel transverse lines simply.
वो समझाने के उसने लिखा यही है कि इसके दरमियान लिखा भी हो सकता है एंड कंपनी, और कहता है खाली टू ट्रांसफर पैरेलल लाइंस भी, ट्रांसवर्स पैरेलल लाइंस हो सकती हैं। जी नीचे उसने स्पेसिमन दिया आपके सामने, इफेक्ट पढ़ते हैं
Effect of general crossing.
Ji.
When a check is crossed generally, the banker or whom it is drawn shall not pay it otherwise than to a banker.
अगर ये देखो बड़ी इंपॉर्टेंट बात है ये, अगर एक समझ आ जाए थोड़ी सी। उसने कहा when a check is crossed generally the banker on whom it is drawn, ये कौन सा बैंकर होता है? ना ना, the banker on whom it is drawn यानी who is liable to pay, paying banker shall not pay it, pay नहीं करेगा otherwise than to a banker. कौन से बैंकर? अब कौन सा बैंकर? कलेक्टिंग बैंकर को। यानी वो ये कहना चाह रहा है कि पेइंग बैंकर कलेक्टिंग बैंकर को पे करेगा, मतलब एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में ट्रांसफर होगी। एक पेइंग बैंकर का अकाउंट है, एक कलेक्टिंग बैंकर का अकाउंट है, तो एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में ट्रांसफर होगी, ओवर दी काउंटर पेमेंट नहीं होगी। ये लाइन का तर्जुमा समझ आया जी आप सबको? सो मैं दोबारा पढ़ता हूँ। जनरली जी जी बेटे, एंड कंपनी का क्या मतलब?
एंड कंपनी क्या मतलब ये क्यों?
वैसे ही एक स्पेसिमेन डिजाइन कर दिया, वो रेड लाइन है, रेड सिग्नल है, स्टॉप हो जाओ, क्यों रुकते हो?
इसके अलावा कुछ नहीं लिख
कोई रीजन नहीं, नहीं उसे खाली लगा दो लाइन, खाली भी तो है।
नहीं, अगर एंड कंपनी के अलावा कुछ लिख
नहीं नहीं, फिर वो जनरल क्रॉसिंग, ना ना ना, एंड कंपनी लिखो या कुछ भी ना लिखो, और प्रैक्टिकली कुछ नहीं लिखते लोग, इस लाइंस के दरमियान जगह ही नहीं होती, इतना सा तो चेक होता है, ठीक है,
सर वैसे आई कैप वालों ने इतना जंबल वर्ड्स मार मैं करके क्यों लिखा हुआ है? याद करते वक्त लग पता जाता है सर।
उसको रेट थोड़ा सा वो कर लिया करो।
सर चैप्टर 18 की भी वर्डिंग
अच्छा ये अभी मेरा
सर आर्बिट्रेशन इतना मुश्किल है, समझ ही नहीं आ रहा क्या
सर आर्बिट्रेशन में याद करने का आसान
सर उसकी
याद करना है।
तरीका होता है।
प्रोविजन ही नहीं याद होते सर, इतनी मुश्किल वर्डिंग है इसकी।
सही बात है
सर वाकई बहुत मुश्किल है।
सर बच्चों ने टेस्ट भी नहीं दिया।
ट्रांसलेटर भी हैरान थे क्या ही मुश्किल है।
सर बच्चों ने टेस्ट नहीं दिया था बच्चों ने आर्बिट्रेशन की वजह से।
सर उनसे चैप्टर 18 तैयार ही नहीं हुए।
चलो उसका कोई हल निकालते हैं, उसका कोई हल निकालते हैं, उसका, उसको कोई ऑल्टर करके ना मैं कॉपी रखवा देता हूँ, ऐसा कर लेते हैं।
हमने भी देखे कुछ याद कर। Yes sir.
मैं इन छुट्टियों में उन चैप्टर्स को ऑल्टर करके ना एक कोशिश करता हूँ, ऑल्टर करके उनकी कॉपी रखवा देता हूँ, ऐसे कर लेते हैं, ठीक है। उन्हीं वर्ड्स में से जो अननेसेसरी वर्ड्स है ना, यानी मैं चेंज नहीं करूँगा फॉर्मेट कि ये ना हो कि कुछ ने याद किया होगा, तो वो है वो अननेसेसरी वर्ड्स लीड करके उसको आसान करने की कोशिश करता हूँ, ठीक है।
Yes.
चलो चलो जी प्लीज़ मुझे छुट्टी ना एंजॉय करने देना जालमो। चलो आगे
Special crossing.
जी, स्पेशल क्रॉसिंग जी।
A check is said to be crossed especially where it bears across its face an addition of name of the banker. Parallel lines are not necessary.
उसने कहा नेम ऑफ द बैंकर, कौन सा banker? Name of the collecting banker.
Collecting
आप ब्रैकेट में लिख लो ताकि आपको याद रहे ये बातें। Name of the collecting banker, बेटे ये जो हम पढ़ रहे हैं 2.2.2 लेकिन ओके।
जी सर लिख लिया।
नेक्स्ट जी एग्जाम्पल 4 देखिए जरा एक दफा, और उसके बाद इफेक्ट्स पे आते हैं।
Effects of special crossing. When a check is crossed, specifically the banker on whom it is drawn.
Please, when a check is crossed specifically the banker on whom it is drawn, यानी पेइंग बैंकर, ठीक है। तो आप यूं भी लिख सकते हो, आप इसको आसान कर लो, इन लाइंस को, इन वर्ड्स को आप इस तरह लिख लो, when a check is crossed specifically the paying banker shall not pay, आप ऐसे लिख लो, आपकी, अ, ये आपके ऊपर है। The paying banker shall not pay it otherwise than to the banker, otherwise than to a collecting banker to whom it is crossed, यानी जिसके नाम की क्रॉसिंग है, और हिज एजेंट फॉर कलेक्शन, या मिज़ान बैंक की कोई और ब्रांच भी हो सकती है, या उसका कोई एजेंट भी कलेक्ट कर सकता है। ये बात समझ आई जी सबको अब? चलो प्लीज Ji.
Restrictive crossing. Restrictive crossing may be added with general crossing by adding the words account payee or account payee only.
कहता है उसी जनरल क्रॉसिंग ट्रांसवर्स लाइंस के दरमियान अकाउंट पेई का लफ्ज लिख दो तो ये क्रॉसिंग बन जाएगी स्पेशल और सॉरी रिस्ट्रिक्टिव क्रॉसिंग। जी रिस्ट्रिक्टिव क्रॉसिंग का फायदे, इफेक्ट,
Where a check is crossed as account payee, it shall cease to be negotiable.
ये अब निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट नहीं रहा, यानी इसके अंदर जो ट्रांसफरेबिलिटी का फीचर था वो हमने ख़त्म कर दिया। जी please.
Strictly speaking, the amount collected on the check must be credited only to the account of payee named in the check.
Ji strictly speaking means अगर इसको इस अंदाजे से बोला, इस वे में बोला जाए तो हम ये कहना चाह रहे हैं कि the amount collected on the cheque, जो इस अमाउंट पे जो भी चेक की अमाउंट है वो क्रेडिट होगी सिर्फ उस पेई के अकाउंट में और किसी के अकाउंट में नहीं जाएगी। मतलब उमैर का नाम लिखा है तो उमैर के अकाउंट में पैसे जाएंगे और किसी के अकाउंट में पैसे नहीं जाएंगे। बात समझ आई? उमैर किसी और को इंडोर्स करना चाहे ए बी सी डी को तो नहीं कर सकता। जी प्लीज़ ज़रा एग्जाम्पल 6 पढ़िए। चलिए चलो प्लीज़ प्लीज़ पढ़ लो पढ़ लो।
क्या जी नहीं समझ आई एग्जाम्पल? जी जी नहीं समझ आई बेटे?
आ गई।
बता दे बच्चों को थोड़ा कंफ्यूज।
नहीं नहीं बाकी नहीं समझ आई बेटे अब्दुलरहमान आगे चलो जी अगली चलें बेटे, सबको समझ आ गई?
जैसे आ गया।
कोई ऐसा जिसको translation issue? No, not negotiable crossing. जी अगर स्टैंप लग जाए नॉट निगोशिएबल की, जी
The addition of the words not negotiable does not restrict the further transferability of the check.
अब देखो ट्रांसफरेबिलिटी पे इशू क्रिएट नहीं कर रहा, लेकिन देखना टाइटल पे इशू क्रिएट कर देगा, तो बात तो वही हुई ना, कान इधर से पकड़ लो या घुमा के पकड़ लो।
सर लेकिन अगर डिफेक्टिव टाइटल है, डिफेक्टिव टाइटल है, नॉट निगोशिएबल की स्टैम्प ऊपर लगी हुई है, जिस बैंक के पास ही लेकर जाएंगे वो बैंक देख के रिजेक्ट नहीं कर देगा।
बात समझ आई है? जी जी ट्रू, यही तो कह रहा हूँ क्या, बस समझाने का तरीका है, समझाने का तरीका कि मैं ट्रांसफरेबिलिटी को ऑब्जेक्शन नहीं लगा रहा, बट हाँ उसकी टाइटल के ऊपर मैं ऑब्जेक्शन क्रिएट कर देता हूँ, क्योंकि एक फ़ायदा होगा उस केस में, अगर ये देखा जाए कि उस केस में होल्डर इन ड्यू कोर्स के हत्ते चढ़ जाए, लेकिन अब प्रॉब्लम ये आती है हमने होल्डर इन ड्यू कोर्स की भी डेफिनेशन पढ़ ली हुई है, उसके अंदर वो उसके अंदर एक बात लिखता है कि वो अपेरेंट टेन्योर के मुताबिक और प्रॉपरली इन्वेस्टिगेट करेगा, ड्यू गुड फेथ के अंदर करेगा, तो गुड फेथ में उसे नज़र नहीं आ रहा कि सामने नॉट निगोशिएबल की स्टैंप लगी हुई है।
तो फिर फ़ायदा क्या हुआ सर?
सो इनफैक्ट होल्डर भी होल्डर बन सकता है, होल्डर इन ड्यू कोर्स नहीं बन सकता। जी पढ़िए ज़रा प्लीज़ आगे।
It only takes away the main feature of negotiability, which is trans- which is transferability free from defect.
हमने जब पहली डेफिनेशन पढ़ी थी निगोशिएबिलिटी की, तो उसके अंदर आखिर में हमने एक बात पढ़ी थी, it should be free from defect, transferability with free from defect, ठीक है। तो कहते हैं ये तो डिफेक्ट के साथ है, तो ये तो उसका मेन फीचर ही ख़राब कर दिया आपने, तो ना ही करने वाली बात हुई है, लेकिन उसने समझाने का अंदाज बदल लिया, ठीक है। चलिए ज़रा एग्जाम्पल सेवन देखें एक दफ़ा। आप नॉट निगोशिएबल दो लाइंस में डाल सकते हैं।
सर इसमें स्टैम्प वाला तो उसने दिया ही नहीं।
जी जी स्टैम्प वाला नहीं दिया उसने, हाथ से लिखने वाले।
इसमें स्टैम्प वाला
बिजनेस वर्ल्ड जो है ना आजकल, ये अकाउंट पे ही और ये जो चीज़ें होती हैं ना, ये हाथ से नहीं लिखती, उन्होंने स्टैम्प्स रखी होती हैं। अकाउंट पे की स्टैम्प लगा दी, ये इस तरह की स्टैम्प्स होती हैं। इतना टाइम नहीं होता कि हाथ से लिखने बैठो ये काम, तो वो स्टैम्प्स यूज़ करते हैं। टक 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 टक। तो effect of not negotiable crossing, जी जी पढ़िए बेटे मेरे लिए।
Effect of not negotiable crossing. The effect of the words not negotiable on a cross check is that the title of the transferee of such a check cannot be better than that of its transferor.
इसका मतलब वो ये समझाना चाह रहा है उमैर का अपना टाइटल भी डिफेक्टिव था और उमैर ने जिसको ट्रांसफ़र किया अब्दुलरहमान को, उसका टाइटल भी डिफेक्टिव। उमैर क्या कहलाएगा? ट्रांसफरर।
और अब्दुलरहमान क्या कहलाएगा? ट्रांसफरी। तो उसने कहा कि is that the title of the transferee of such a cheque, यानी अब्दुलरहमान की बात हो रही है, title of the transferee of such a cheque can not be better than that of its transferor, कि अब्दुलरहमान का टाइटल बेहतर नहीं हो सकता उमैर से ज़्यादा, मतलब उमैर का भी डिफेक्टिव और अब्दुलरहमान का भी डिफेक्टिव। ऐसा नहीं हो सकता कि अब्दुलरहमान का टाइटल गुड हो जाए और, अ, पीछे उमैर का टाइटल डिफेक्टिव हो। बात समझ आई है? चलो ज़रा पढ़ो आगे।
Therefore, a holder with a defective title cannot give a good title to a subsequent holder.
तो एक होल्डर जिसका अपना डिफेक्टिव टाइटल है वो आगे गुड टाइटल ट्रांसफ़र नहीं कर सकता।
The object of a, uh, the object of crossing a check not negotiable is to afford protection to the drawer or holder of the check against miscarriage or dishonesty in the course of transit by making it difficult for the check so crossed cash until it reaches, reaches its destination.
तो हम क्या करें, हम सिर्फ प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना चाह रहे हैं कि यार नॉट निगोशिएबल का मतलब है कि जिसके हाथ में, होल्डर के हाथ में है, जब तक वो डेस्टिनेशन तक नहीं पहुंच जाता तो वो कम से कम अगर मिसयूज़ ना हो, गुम भी जाए तो कोई फ़ायदा नहीं होना इस इंस्ट्रूमेंट का। क्योंकि फॉर एग्जांपल अगर ये इंस्ट्रूमेंट गुम भी जाता है तो इंस्ट्रूमेंट गुम के किसके पास जाएगा, इनफैक्ट जिस भी पर्सन के पास जाएगा वो इसको फर्दर इंडोर्स या अपने अकाउंट में ट्रांसफ़र नहीं कर सकेगा क्योंकि ऊपर लिखा हुआ है not negotiable. ठीक है, हाँ अगर चोरी करनी हो तो एक अच्छा तरीका हो सकता है। सपोज ये उमैर से चेक गुम जाए, ऊपर लिखा हो not negotiable, तो क्या बेस्ट वे है इस चेक के पैसे अपने अकाउंट में ट्रांसफ़र करने का? मैं ये अज्यूम कर रहा हूँ कि उमैर ने कॉल करके अपनी चेक की पेमेंट को ब्लॉक नहीं कराया, क्या तरीका है?
उमैर के नाम लिखा।
नहीं, उमैर का ना, हाँ अज्यूम करिए चेक है उमैर का, इस पर not negotiable की स्टैंप लगी हुई है, मैं थोड़े से चोरी भी तो सिखा दूँ, not negotiable की स्टैंप लगी हुई है, ये चेक गुम गया है, आपके अल्लाह की ज़मीन से आपको मिल गया है, अब आपने अल्लाह की ज़मीन से उठाया और आप चाहते हैं इसके पैसे आपके अकाउंट में आ जाए, तो कैसे आएंगे?
उमैर को उमैर नामी बंदे को।
पहुंच गया, ये बहुत तेज़ है। उम, किसी उमैर को ढूंढो, उसके अकाउंट में उसकी डिपॉजिट से फिल करो, उसके साथ चेक अटैच करो, जमा करा दो। अगर चेक की पेमेंट ब्लॉक ना हुई हुई तो उस उमैर के अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाएगी। क्यों ट्रांसफ़र हो जाएगी? क्योंकि बैंकर इनोसेंट होगा, बैंकर को क्या पता कि इसी उमैर के नाम का लिखा गया है चेक।
सर अकाउंट नंबर वगैरह कुछ नहीं है।
चेक के ऊपर कौन सा होता है बेटे अकाउंट नंबर?
सर पूरा उमैर के वालिद का नाम ही
फिर सर जो मैं ओरिजिनल है यानी जिसका चेक था वो अब किसके खिलाफ केस कर सकता है?
हाँ, जो ओरिजिनल उमैर है वो अपने जाएगा दोबारा, वो भुगते, अगर तो उसकी गलती हुई कि उसने का-, काउंटर मांड कर देना, अब उसे स्टॉप पेमेंट के लिए रिक्वेस्ट कर देनी चाहिए थी बैंक को अगर चेक गुम गया था, या अपने एम्प्लॉयर को रिक्वेस्ट कर देनी चाहिए थी जिसने भी चेक दिया था, उसको बता देना चाहिए था, बैंक को स्टॉप करवा देना चाहिए, वरना कौन भुगतेगा, या वो एम्प्लॉयर या वो बंदा, जो भी भुगते। नहीं नहीं, इनो डिपेंड करता है गलती किसकी है।
है? बैंक निकल गया, बैंक ने पेमेंट की, बैंक भी निकल गया, उधर से दूसरा उमैर भी निकल गया जिसने उठाया। समझाना ये चाह रहा हूँ, अगर थोड़ा सा निगोशिएबल पड़ा हो तो आप ऐसे काम कर सकते हैं, अल्लाह की ज़मीन से अगर मिले तो। हाँ, चूँकि चेक के अंदर सबसे साउंड साउंड जो आपको प्रोटेक्शन हासिल है वो ये है कि जब भी किसी होल्डर से चेक गुमता है तो वो फ़ौरन से पहले बैंक को कॉल करके वो स्टॉप पेमेंट करवा देता है। मुझे याद है एक इन्वेस्टिगेशन करने का मौका मिला अपनी लाइफ में आर्टिकल्स में, तो जब हम इन्वेस्टिगेट कर रहे थे तो उस दौरान मैंने उन्हें दो या चार चेक नंबर बताए। मैंने कहा यार ये कौन सी चेक बुक है जो मैं बैंक स्टेटमेंट से, अच्छा फ्रॉड पकड़ने का सबसे आसान तरीका आपकी बैंक स्टेटमेंट होती है। उनकी एम्बेजलमेंट हुई हुई थी, उनका पिछला फाइनेंस मैनेजर भागा था शायद पैसे लेके, जो भी कैशियर, सॉरी कैशियर, और वो इतना बड़ा प्ले करके गया कि ओहो, उसने सैलरीज बनवाई, सारे पैकेट्स बनवाए, जाते हुए सारे पैकेट्स भी ले गया, जितनी लेबर की सैलरी थी सारे पैकेट्स, सारे पैकेट साथ ले गया। वो कोई आठ दस लाख रुपया थी, तो वो कोई मसले वाली बात, वो कंपनी के लिए इतना इशू नहीं था। उनको इशू तब समझ आया जब उनको पता लगा महीने बाद बैंक स्टेटमेंट में कि को, कोई ऐसे चेक क्लियर हुए हैं जिनका मकसद कोई नहीं था, यानी उसके पास चेक बुक भी थी। तो इनको लगता था कि वो कैशियर था, बेवकूफ़ था, लेमैन था, वो सिर्फ जाते हुए पैकेट ले गया, वो जाते हुए चेक बुक ले गया हुआ था और उसको सिग्नेचर आते थे। उसने वो चेक से वो एक एक करके, वो भी सियाना था, उसने फ़ौरन से पहले सारे पैसे नहीं निकलवाए, उसने थोड़े थोड़े करके डेली बेसिस के ऊपर चेक फ्लोट करना शुरू किया। इनको महीने बाद समझ आई जब इन्होंने बैंक स्टेटमेंट मंगवाई और बैंक रिकन्सिलेशन करने के लिए बैंक स्टेटमेंट और अपनी कैश बुक को सामने रखा तो इन्हें पता लगा ओहो चेक बुक भी ले गया हुआ है। अच्छा, ये बात को कोई डेढ़ दो महीने गुजर के उन्होंने हम लोगों को हायर कर लिया, आप इन्वेस्टिगेशन करें। अब मैं बैंक स्टेटमेंट देख रहा हूँ तो मैंने कहा यार ये बीच में से एकदम अनयूजुअल से कोई दो तीन चेक आते हैं, ये कौन से हैं? उन्होंने कहा अभी देखते हैं, ये हमारे पास चेक बुक है। वो गए चेक बुक रिकॉर्ड लगे, सर ये चेक बुक भी नहीं है। वो वो दो तीन चेक बुक्स ले गया, वो उन्हें पता ही नहीं है कि कौन कौन सी चेक बुक जा चुकी है। वो मल्टीपल अकाउंट से पैसे निकाल रहा था, इन्हें लगा सिर्फ एक अकाउंट से, इन्होंने उसी की स्टेटमेंट मंगवाई जो हैवी बैंक था इनका, वहाँ से मंगवा ली। जो बाकी बैंक्स थे वो पता ही नहीं चला, वो उसमें से भी पैसे निकाल रहा था। तो उन्हें हमारे एक बात समझ आई, उन्होंने कहा सर ये तो हमारे पास है ही नहीं। तो मैं कहा तुम लोगों ने स्टॉप नहीं करवाई पेमेंट? नहीं सर कहाँ पे? तो अब मौजें, अब बैंकर भी जिम्मेदार नहीं है, बैंकर ने भी ड्यू केयर में दी, उधर से वो पर्सन भी ले गया, कौन भुगतेगा? कंपनी। तो जिसकी गलती है, जिसकी नेग्लिजेंस है वो भुगतेगा। तो इस केस में किसने भुगता फिर? कंपनी ने। सो मैं ये समझाना चाह रहा हूँ, नेग्लिजेंस या इनोसेंस बहुत मैटर करती है कि इनोसेंट कौन है। तो वो जो दूसरा केस है, अगर मैंने जो भी समझाया उमैर वाला, तो अगर वो जो सच्चा उमैर है, अगर उसकी नेग्लिजेंस है तो वो भुगतेगा, नहीं तो जिसका चेक है वो भुगतेगा। क्लियर? चले जी, बस जी चले यहीं से ये आगे ना पढ़ लें, ये दो लाइनें,
बहुत ही सर आज के दिन।
नो नो सर सर बस ठीक है।
चलो हाँ ओवरडोज हो जाएगी।
बच्चे को ओवरडोज हो जाएगी। तो आप हो गए सर? नहीं कर सकती है।
नहीं जी कल क्यों छुट्टी है?
वैसे मैं चेक कर रहा था आपको पता ही नहीं।
हाँ सही सही, वेनसडे, ओके ठीक है। वो थर्सडे तक तो आओ यार, ये क्या बदतमीजी है,
सर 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 बकरे लेने जाना है।
सर हमने जानवर ले जाना है।
सर बकरे लेने।
सर मेरे साथ।
क्लास नहीं है? चलो कल तो आ रहे हो ना, चलो बस कल आओ।
सर कल हम आपके ही बता।